हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आप सभी के सामने कैसे WordPress website पर थीम को अपलोड करना है ये बताऊंगी। आज मैं बनाने जा रही हूँ एक रियल एस्टेट website और उसके लिए मैंने एक थीम को download करके रखा है। वो थीम तो है प्रीमियम, बट मैंने उसको क्रैक किया है। तो पहले मैं बताऊंगी आपको कि मैंने कौन सी थीम को download किया हुआ है। तो आप ये देख पा रहे होंगे, my home real estate WordPress theme. इसकी प्राइस दिख रही है आपको डॉलर फिफ्टी नाइन, लेकिन मैंने इसको क्रैक किया है। ये आपको काफ़ी कम अमाउंट में भी मिल जाएगी। अगर आप चाहें तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको इसको फ्री में भी अवेलेबल करा सकती हूँ। तो ये थीम का मैं आपको प्रीव्यू दिखा देती हूँ। पहले इस थीम को मैंने क्रैक किया हुआ है और इसको मैं अपनी एक रियल एस्टेट website पर अप्लाई करने वाली हूँ। इसका जैसे इसमें काफ़ी सारी डेमो अवेलेबल हैं। तो फर्स्ट डेमो है डिफ़ॉल्ट, जो डिफ़ॉल्ट फाइल होती है जिसको हम मैन डेमो बोल सकते हैं। इस तरीके का लुक आएगा हमारी वेबसाइट का। अगर आप लिस्टिंग वेबसाइट का यूज करना चाह रहे हैं, कभी-कभी होता है कि हमारे क्लाइंट को केवल इंफॉर्मेटिव चाहिए होती है, कभी क्लाइंट चाहता है कि इंफॉर्मेटिव भी हो और कुछ प्रॉपर्टी हम खुद के एंड से भी अपलोड कर पाएँ। तो ये थीम उनके लिए ज़्यादा अच्छी थी और उनको ये कलर भी सही लगा हुआ था। तो मैंने ये उनके लोगों का कलर भी इसी के लोगों के कलर के अकॉर्डिंग था, तो मुझे ये डिज़ाइन काफ़ी अच्छी लगी है और इसलिए मैंने इस थीम को download करके रखा हुआ है। आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छी थीम है, प्रॉपर्टी को काफ़ी अच्छे से दिखाया हुआ है इसमें। जैसे हम इसकी डिटेल्स में जाते हैं, काफ़ी अच्छे से दिखाया हुआ है। तो चलिए, मैंने इसको download तो कर रखा है क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको नहीं बताया इसको कैसे download करना है इस थीम को, क्योंकि हर बार लिंक अलग-अलग हो जाती है। इससे पहले मैंने एक दो Premium Theme को अपलोड किया हुआ था फ्री में, download कैसे करते ये भी बताया हुआ था मे बी, बट कभी-कभी होता है, कभी-कभी उस लिंक पे वो थीम अवेलेबल रहती है और कभी-कभी वो लोग हटा देते हैं साइट से। तो हो सकता है कि अगर मैंने आपको थीम बताई हो कि download करना, उस टाइम तक वो हट गई हो, तो ये भी होता है। तो इस बार मैंने आपको ये तो नहीं बताया, लेकिन अगर आपको इस थीम का एक्सेस चाहिए या इस थीम के जैसे दूसरी डिजाइन चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मुझे कमेंट कर सकते हैं, मुझे मेल कर सकते हैं। बाकी मैं आपको इसको अपलोड करके बताती हूँ। इसकी काफ़ी अच्छे अच्छे डेमो हैं। अगर आप ई कॉमर्स को भी प्रेफर करते हैं तो ई कॉमर्स के लिए भी ये अच्छी साइट है। इसका हम वर्क लेआउट चेंज करके इसको बना सकते हैं। बाकी ये कलर, ये कलर काफ़ी अच्छे हैं, तो लेकिन मैं इसी कलर का यूज करने वाली हूँ। तो अब मैं इसको पहले अपलोड कर देती हूँ। मैंने अपना डैशबोर्ड ओपन कर रखा हुआ है। अब यहाँ पे मेरे को थीम पे जाना है।
अगर आप नए नहीं होंगे तो आपको पता होगा थीम कैसे अपलोड होते हैं, लेकिन जो नए यूजर हैं उनको ये जानना है कि कोई भी हमने WordPress फाइल थीम को download करके रखा है उसको कैसे अपलोड करना है, तो आप इसको देख सकते हैं। अब पहले मैं आपको अपनी फाइल दिखा देती हूँ जहाँ मैंने download करें। ये मेरी zip फाइल थी, आप देख पा रहे होंगे ये, और ये इसकी मेन फाइल है my home की, ये चाइल्ड फाइल है। डॉक्यूमेंटेशन दिया हुआ है, इसमें सपोर्ट भी मिला है। तो इस तरीके से download करें कि आपको चाइल्ड थीम भी मिले और मेन थीम भी मिले, तो पेरेंट थीम भी मिले, तो ये दोनों आपके लिए अच्छा होगा। और सपोर्ट की अगर नीड होती है तो डॉक्यूमेंटेशन मिले। कैसे वर्क करना है इस पीडीएफ में सब मेंशन होता है, देख पा रहे होंगे आप। इसमें एक एक चीज़ आपको कैसे क्या करना है, थीम को कैसे download करना है, आपको डेमो इंपोर्ट कैसे करना है, एक एक चीज़ मेंशन है। तो काफ़ी अच्छी थीम है और डॉलर फिफ्टी नाइन की थीम आपको इजीली मिल रही है, तो इससे अच्छा कुछ होगा नहीं। तो मैं इस थीम को अभी आपको बताती हूँ download करके, सॉरी अपलोड करके। तो ये थीम तो मैंने एक्सेस कर ली थी, थीम को download करके रख लिया था। अब ये अपलोड का सेक्शन दिख रहा है, हम अपलोड पे जाएंगे और यहाँ से अपलोड थीम को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हम फाइल को सिलेक्ट करेंगे, हमारी फाइल है डेस्कटॉप पे। आप याद रखिएगा कोई भी थीम को download करें तो उसके पहले आप zip फाइल को भी ओपन करके देख लीजिएगा। आप कभी-कभी होता है कि आप डायरेक्ट zip फाइल को भी अपलोड कर देते हो तो आपको सी एस एस के एरर बताती है, क्योंकि वो zip फाइल में सी एस एस नहीं होती, इसलिए। तो आप इसको हमेशा इसको एक्सट्रैक्ट करके रखना। अगर हाँ आपके zip फोल्डर में अंदर कोई ऐसी चाइल्ड फाइल, पेरेंट फाइल या डॉक्यूमेंटेशन नहीं है तो आप डायरेक्ट zip फाइल को अपलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से अपनी फाइल को अपलोड करने वाली हूँ। मैं अपने इसमें गई, यहाँ पे आपको दो, मैं पेरेंट थीम को डायरेक्ट अपलोड करूँगी, बाद में चाइल्ड फाइल को करूँगी। तो मैंने अपनी पेरेंट थीम को अपलोड कर दिया और मैंने इंस्टॉल पे क्लिक कर दूँगी। ये फाइल इंस्टॉल हो रही है। ये मैं एक प्रॉपर्टी की वेबसाइट बना रही हूँ जो पुणे के क्लाइंट है मेरे। अगर आपको इस तरीके की कोई वेबसाइट की भी नीड हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में हम लोग प्रोवाइड करते हैं। बाकी मैं यहाँ प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, हालांकि मुझे आपको सिखाने के लिए आई हूँ। कुछ जो भी मुझे नॉलेज हो, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा नॉलेज हो, मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ।
अभी थोड़ा सा टाइम लग रहा है इसको अपलोड होने में क्योंकि थीम बड़ी है। अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं कोशिश करूँगी आपके सामने टेक्निकल की हर तरह की वीडियो लेके आ पाऊँ, क्योंकि मेरी चैनल पे अगर आप देखेंगे आपको हर तरीके की वीडियो मिलेगी। आपको वेबसाइट से रिलेटेड मिलेगी, आपको मोबाइल से रिलेटेड मिलेगी, आपको लैपटॉप से रिलेटेड मिलेगी। अगर आप कोई लोन लेने का सोच रहे हैं, जो आपको इंस्टेंट कम अमाउंट का लोन चाहिए तो आपको उसकी इंफॉर्मेशन मिलेगी। और जो भी इंफॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करती हूँ बहुत सही करती हूँ। मैं नहीं चाहती कि मेरे एंड से कोई भी आप तक गलत इन्फॉर्मेशन पहुँचे। तो अगर आपको लग रहा है कि आपको मेरी वीडियो देखना चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और अभी मेरे सब्सक्राइबर कम है मे बी, बट आगे चल के मैं इस पर मेहनत करती रहूँगी, अपना बेस्ट देने का ट्राई करती रहूँगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को ज़रूर देखते रहिएगा। और यहाँ पे हमारी अभी थीम अपलोड हो रही है, मे बी नेट थोड़ा नेट का थोड़ा इशू है, स्लो है इसलिए। तो इसी तरीके से हमारी थीम अपलोड होगी और हमको, मैं सोच रही हूँ उसको एक्टिवेट करके आपको बता दूँ, मे बी थोड़ा टाइम लग सकता है, देखते हैं। ये हमारी थीम अपलोड हो गई है, अब हम इसको एक्टिवेट करेंगे। आप देख पा रहे होंगे मेरे स्क्रीन पे ये आ गया है, माई होम की थीम अपलोड हो चुकी है। अब यहाँ पे हमको इंस्टॉल प्लगइन दिख रहा है। बाकी मैं ये सब करूँगी। आज की वीडियो में मैंने मेरे को ये बताना था कि हमने अगर कोई Premium Theme download करी है तो उसका फोल्डर किस तरीके से दिखता है। लाइक जैसे मैंने आपको बताया उसमें पेरेंट थीम रहती है, चाइल्ड थीम रहती है, डॉक्यूमेंटेशन भी होता है। तो इसी तरीके से हमको थीम का फोल्डर मिलता है जो zip file में रहता है। अगर आपने कभी कोई थीम download करी हो तो इसी तरीके से आपको दिखेगा। अगर आपको ये थीम चाहिए हो तो भी मुझे बताइएगा, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट में इसको अवेलेबल कराऊंगी। बाकी मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.